आज का वर्दान, क्लियर बुद्धी द्वारा, हर बात को परक्कर, यह थार्थ निरणे करने वाले, सफलता मूर्थ भावर, आये इस वर्दान का स्वरूप बने, आउम शाते, मस्तक के मथ्य, चमकते होए, दिव्वे सितारे को देखे, मैं आत्मा, लाइट, शक्ती हो, मैं पवत्रता के स्त्रोथ, शिव बाबा की संतान, पवत्र स्वरूप हो, महसुस करें, मन में, गहरी शुद्धता, समर्थ संकल्प, एक बाबा की शात, कोई व्यक्ती नहीं, व्यक्त भावनाए नहीं, एक तम प्योर, बद्धे, एक आग्र, एक की शात, एक ही लक्ष है मेरा, मेरा बाबा, और बाबा का घर, मेरा घर, कोई भटकाव नहीं, कोई मन मुटाव नहीं, क्लीन, क्लीर, संसकारों में, एक बाबा की श्रेमत, श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ, श्रेष्ठ ता, फील करते चाएं, जानतरिक, पवत्रस्थति को, जिसमें बाबा ही मेरा, संसार है, में मन की बात, अपने बेहद के, मातपितास से ही, करती हो, उस सच्चे बाब से, सदा सच्ची रहती हो, एक तम क्लियर, और यह अंतर एक सच्चाई, अंदर की सफाई, मिरी बुथी को, पवत्र और दिव्वे बना देती है, मिरी आंतरिक, नरणय और परखने की शक्ती को, बढ़ा देती है, मुझे मनुष्य आत्माओं की, परस्थितियों की, सही पहच्चान करा देती है, दूसरों की भावनाओं को, उनकी आंतरिक व्रतियों को समझने की, शक्ती और सामर्थ देती है, मैं सूस करें, अब मैं परस्थिती प्रमाण, संबंध, संपर्ग में आने वाली, आत्माओं के मूट प्रमाण, उनके साथ वहवार में आती हो, उनको परक कर, यह थार्थ निरणे ले लेती हो, और यह आंतरिक बुद्धी बल परकने का यह दिव्वे गोण, मुझे हर कर्म में, हर संकल्प में, सहच सफलता मूरत बना देता है, महसूस करें इस सर्व समर्थ स्थिती को, अपने सिद्धी स्वरोप को, आम शाथे झाल झाल मुझे झाल झाल